ये देखिए यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है, साफ तौर पे आप बताएंगे। यहाँ पर आपको जो दिख रहा है वो है धातु रूपानी। धातु का मतलब क्या होता है, जैसे कि क्रिया को हम बोलते हैं धातु, लेकिन जो मूल, जो मूल रूप होता है, जैसे कि ये हो गया पठ, पठ तो ये मूल रूप है, लेकिन यहाँ पे पठती है, यहाँ पे पठसी है, यहाँ पे पठामी है, तो ये मूल रूप नहीं है। लेकिन यहाँ पे जो पट है ये मूल रूप है, मतलब इनिशियल फेज, सबसे स्टार्टिंग का, इसके यही धातु होता है, समझ रहे हैं। और ये क्रिया होता है, जैसे कि पढ़ना, तो आप पढ़ेंगे, आप लिखेंगे, आप खेलेंगे, तो क्या करेंगे। जैसे कि किसी भी ग्रामर में दो चीज़ें होती हैं मेनली, एक, एक कर्ता और दूसरा क्रिया। जैसे कि मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तो मैं क्या हुआ, कर्ता, और पढ़ाना क्रिया हो गया। उसी तरह किसी भी जो बेसिक जब हम बेसिक ग्रामर की बात करते हैं कि किसी भी लैंग्वेज में, तो वहाँ पे दो चीज़ जरूर रहेगा, कर्ता और क्रिया। तो अभी मैंने आपको एक तरह से शब्दरूप दिखाया जो कि कर्ता था, बालक जो था कर्ता था। अब मैं आपको क्रिया दिखा रहा हूँ जो कि है धातु रूपानी, पठ। अब देखिए यहाँ पर क्या क्या चीज़ें आती हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे, ध्यान से देखिएगा, धातु रूपानी में आता है पुरुष, और क्या आता है वचन। वचन तो उसमें भी था, शब्द रूपाणी में भी था वचन, और यहाँ भी है वचन। यहाँ पे उस टाइम पे विभक्ति था, लेकिन यहाँ पे अभी पुरुष है, पुरुष है, समझ रहे हैं। और नीचे में देखिए क्या है, ये है प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष, समझ रहे हैं। सब जगह पुरुष है, उस पर ज़्यादा ध्यान मत दीजिए, मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं बस, बस आप ये समझिए, कंटेक्स्ट समझिए मैं क्या कहना चाहता हूँ। देखिए जैसे कि आप इंग्लिश में पढ़ते थे, क्या पढ़ते थे, पर्सन पढ़ते थे, तो पर्सन में आप पढ़ते होंगे वहाँ पे फर्स्ट पर्सन, समझ रहे हैं, फर्स्ट पर्सन आप पढ़ते होंगे, तो आप इंग्लिश में पढ़ते होंगे फर्स्ट पर्सन। फर्स्ट पर्सन में यहाँ पे अगर हम सिर्फ वचन की बात करते हैं, अगर मेरा वहाँ पे एक वचन होता है और दूसरा बहुवचन होता है, समझ रहे हैं, सिर्फ ये होता है, बीच वाला नहीं होता है, बीच वाला उसमें नहीं होता इंग्लिश में। तो यहाँ पे फर्स्ट पर्सन में क्या क्या आता था, आई आता था, और इधर क्या आता था, वी आता था, आता था ना। लेकिन संस्कृत में फर्स्ट पर्सन को हम उत्तम पुरुष बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आई के जगह पर वहां पर संस्कृत में आएगा अहम, तो ये आपका आ गया यहाँ पे अहम। और इधर साइड में वी आता था, तो संस्कृत में क्या आता है वी के लिए, यहाँ पे आएगा वयम। मैं आपको बताऊंगा बाद में, अभी आप फिलहाल ये समझिए यहाँ पे मैं क्या दिखाना चाह रहा हूँ, और ये सारी चीज़ हम बाद में करेंगे, अभी आप ये समझिए। जो मध्यम पुरुष है और इंग्लिश में यहाँ पे आता है सेकेंड पर्सन, सेकेंड पर्सन आता है, और ये किसके लिए आता है, इधर साइड में यू आता था, और प्लूरल में भी यहाँ पे यू आता था, ठीक है। तो यहाँ पे संस्कृत में त्वम आता है, ये हम आपको आगे सिखाने वाले हैं। अभी आप बस ये समझिए सेकेंड पर्सन और, और थर्ड पर्सन। तो यहाँ पर देखेंगे प्रथम पुरुष में, प्रथम पुरुष को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, एक तरह से थर्ड पर्सन, समझ गए। तो जो प्रथम पुरुष है वो थर्ड पर्सन का काम करेगा। थर्ड पर्सन मतलब कि हम किसी और को बोल रहे हैं, जैसे कि ही सी इट और जितने नेम्स आते थे ना, ही सी इट, या फिर जो नाम, नाम किसी का हो गया, बालक, भास्कर, कुछ भी। और इधर साइड में क्या आता था, और यहाँ पे क्या आता था, यहाँ पे आता था दे, इंग्लिश में दे, वे लोग। तो ये सारी चीज़ें हैं। संस्कृत में क्या क्या चीज़ें आती हैं आपको बताने वाले हैं अभी। बस अभी मेरा यहाँ से समझाने का सिर्फ एक मकसद ये था कि मैं आपको सिर्फ ये दिखा पाऊँ कि धातु रूपाणी में क्या होता है। यहाँ पे आप देखिए जो प्रथम पुरुष है ये थर्ड पर्सन है, और मध्यम पुरुष जो है ये सेकेंड पर्सन है इंग्लिश का, और जो उत्तम पुरुष है ये फर्स्ट पर्सन है। तो संस्कृत में जब आप इंग्लिश में देखते तो ये यहाँ पे आता था प्रथम, first person, second person, third person. Sanskrit में आप इसको उल्टा कर दिए, प्रथम पुरुष जो थर्ड पर्सन है, मध्यम पुरुष जो सेकेंड पर्सन है, उत्तम पुरुष जो फर्स्ट पर्सन है। तो कंफ्यूजिंग है, लेकिन आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा। तो आप यहाँ पे समझें। और मैं आपको अब ले चलता हूँ नीचे में, थोड़ा सा चीज़ें और दिखाता हूँ आपको। तो ये देखिए, तो यहाँ पर देखिए एक चीज़ और है, वो है लकार। तो लकार क्या होता है मैं आपको बताऊं। जैसे कि आप इंग्लिश में क्या पढ़ते थे, टेंस पढ़ते थे ना, तो वही यहाँ पे टेंस का काम कर रहा है लकार। ये लट लकार है, यानी कि वर्तमान काल है। वर्तमान काल मतलब कि अभी, जैसे कि मैं अभी पढ़ रहा हूँ तो ये वाला आएगा, समझ रहे हैं? नहीं समझ रहे हैं तो आपको आगे समझ में आएगा। और अगर जैसे कि मैं पढ़ूंगा तो ये वाला आएगा, किसमें आ गया ये, ये आ गया लिट लकार में, यानी कि भविष्य काल में। और जो और लकार है मैं आपको दिखाता हूं, तो जो दूसरा आगे का लकार है वो है लंग लकार। तो ये अतीत काल के लिए, जैसे कि जैसे कि मैंने पढ़ लिया, तो यहाँ पे मैंने पढ़ लिया, मैं अभी का काम नहीं हो रहा है, पहले हो चुका है, तो ये है लंग लकार में आएगा। तो ये सारी चीजें आपको यूज करना पड़ेगा आगे में। और आता है एक लोट लकार, अनुज्ञा आदेश, मतलब कि तुम पढ़ो, तुम पढ़ो। जब आप किसी को आदेश देते हैं तो वहां पर हम यूज करते हैं लोट लकार को, समझ रहे हैं, लोट लकार। और एक और आता है विधि लिंग लकार, जो कि अभी यहाँ पर आपको Class 6 में नहीं पढ़ना है, वो सेवेंथ से आएगा। तो उसके बाद देखिए अब जैसे ये और है, ये है धातु गम का, गम मतलब कि जाना, तो ये हो गया मूल रूप धातु। लेकिन जब इसका रूप चलता है, जैसे कि पठ था तो पठती चल रहा था, लेकिन यहाँ पे देखिए गम है तो यहाँ पे गच्छति चल रहा है, तो यहाँ पे अंतर हो गया। इसी के कारण जो मूल रूप होता है वो अलग होता है और ये अलग होता है जो रूप चल रहा है। तो यहाँ पे देखिए पुरुष है, सिंपल है, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष, और इधर एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। तो ये जो प्रथम पुरुष है ये है थर्ड पर्सन, ये है सेकेंड पर्सन और ये है फर्स्ट पर्सन। फर्स्ट पर्सन यानी कि मेरे लिए, जब मैं जब मैं अपने लिए बोलूंगा कि मैं पढ़ूंगा, मैं जाऊंगा, तो अहम गच्छामि होगा। अगर तुम जाओगे तो त्वम गच्छसि होगा। अगर प्रथम पुरुष है तो अगर मैं किसी को बालक पढ़ता है, बालक जाता है तो बालकः गच्छति होगा। समझ रहे हैं? नहीं समझ रहे हैं? आगे आगे आप समझेंगे इस चीज को। कब समझेंगे? जब मैं आपको कर्ता और क्रिया का मिलान दिखाऊंगा। तो इसी तरह यहाँ पे फिर आ गया और लिट लकार है, फिर आ गया लंग लकार है, लोट लकार है। तो ये सारी चीज़ें बार बार चलते रहेंगी। और यहाँ पे ये धातु रूप का मूल रूप है। तो अभी तक आपने समझा कि शब्द रूपाणी और धातु रूपाणी, आपने अभी तक दो चीज़ें समझ ली है। तो अब मैं आपको तीसरी चीज़ समझाता हूँ जो कि हमारा था कारक।